मुझे आज एक जरुवत पढ़ी वीडियो की एक एनिमेटेड वीडियो की जिसकी लेंथ है लगबख 45 सेकंड्स और मैंने उसे कई जगह डाला कि मुझे वीडियो की जरुवत है अब जो मेरे पास कोटेशन्स आये हैं वो आये तीन हजार, छे हजार, दस हजार इस तरीके के कोटेशन्स आये हैं, पाँच हजार और इन कोटेशन्स में एक खास बात यह है कि किसी ने भी मुझे से बात करने की कोशिश नहीं किया है, किसी ने भी मेरी जरुवत को जाने कोशिश नहीं किया है, मैंने पूछा कि चार्ज क्या है, उन्होंने डारेक चार्ज बता दिया मेरा क्लाइंट जब मुझसे चार्ज पूसता है तो मैं कभी भी चार्ज नहीं बताता हूं क्योंकि मेरा चार्ज कुछ होता ही नहीं है कई बार मैं अपने क्लाइंट का काम साड़े तीन सो रुपे महीने में करता हूं कई बार आज भी साड़े तीन सो रुपे मही मेने 350 रुपीज पर मन्त और उसमें बहुत कुछ होता है बहुत कुछ बढ़ उसकी बदौलत मुझे बहुत सारे रेफरेल्स भी मिलते हैं जहां से मुझे मोटी इंकम हो जाती है आपको ज्यादा क्लाइंट्स चीए तो काम छोड़िये मत काम छोड़िये मत काम को पकड़िये काम को कीजिए आपके पास एक सॉफ्ट्वेर है जैसे आप वीडियो बनाते हो फॉर एक्जम्पल डूडली है टूनली है 2800 रुपे का वो सॉफ्ट्वेर है 2800 रुपे का मैं उसे खरीद के वीडियो बना ली नहीं मैंने तीन हजार से सस्ता वो ही पड़ेगा मुझे 6000 से सस्ता पड़ेगा माई डियर फेंड्स मेरी ग्रामर अच्छी है मुझे वीडियो एडिटिंग करनी पी आती है सब कुछ करना आता है और पूरे महीने में अनलिमिटेट वीडियो और बना सकता हूं तो आपको पहले अंडरस्टेंडिंग करनी है कि सामने वाला बंदा कौन है अगर मैं आपसे वीडियो बनवा रहा हूं एक डिजिटल कोच हूं मैं एक डिजिटल एंट्रपेनियर हूं तो मेरे संपर्क में बहुत सारे लोग और आने वाले हैं जन्हें वीडियो की जरुत पड़ेगी और तब मैं अपने उन सभी भाई बंदुहों को रैफर करने वाला हूं जो अच्छा काम करते हैं मैंने आपसे वीडियो बनवाई आपने बना दी चार सो रुपे में बड़ियो क्लाइंट बनवाएगा तो आप उससे पांस एजर ले लो उसको डूडली डाउ धिकाया क्या मैसिज देना चाहते हो किस तरह की वीडियो रखना चाहते हो क्या फ्लो रखना चाहते हो डिस्कुशन करें समद़ें अपने क्लाइन्ट यूकार नहीं आप को पेиеसे बता देते हो डि CJ करते हो कोई फरेक ने बड़ता क्लाइंट को जो डूडली और टूनली भी इतने बेकार नहीं है, वहाँ भी creativity तो लगती है, right, खेर मैं किसी भी उसमें नहीं जा रहा हूँ, मेरा message यह है, कि अगर आप, अगर आप, दीपक कनक राजू का मैं काम करूँगा, तो हो सकता है मैं फिरी में कर दो, मेरे जो चार्जिज़ हैं, उस काम को करने के हो सकता है, दो लाख रुपे हो, बट हो सकता है, दीपक कनक राजू के लिए वो काम मैं फिरी में कर दूँ, अगर वो कहें मुझसे तो, उसका reason क्या है, दीपक कनक राजू का एक testimonial, मुझे 40-50 लाख रुपे कमा के दे सकता है, और वहां से मुझे testimonial मिल जाए, तो वो मुझे लाख रुपे कमाने का मौका मिल सकता है, Blair Singer का मैं काम कोई फिरी में करूँ, तो वो मुझे लाख रुपे कमबा सकता है, मैं आपको influence नहीं कर रहा हूँ, गलत तरीके से, मैं सही तरीके से influence कर रहा हूँ, मेरे पास कुछ ऐस मैंने clients हैं, जिनका काम मैंने almost फिरी में किया है, और वो खुश हुए, वहां से मुझे referrals मिले, आपको ये भी समझना है, कि सामने वाला क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता, for example मैं एक बात कहता हूँ, कि मुझे एक 1000 words का article चाहिए, तो मैंने डाला market में, तो मैं पूछना चाह कर आओं कि आप कितने पैसे लोग है, डिमांड आई 5000, 10,000, 15,000, आपने यह नहीं पूछा कि article मांगने वाला बंदा कौन है, पैसे मंग लिए सीदे सीदे, this is not the right way, सही तरीका नहीं है, आप पहले पता करो कि सामने वाला बंदा है कौन, for example अगर मेरे जैसे बंदा है, मैं मान के चलो या दीपक कनक राजू है, सिदार्त राशे करें, या कोई बड़ा कोच और है, या कोई और भी है, कोच टाइप का बंदा, जो दिमाग में उसके बहुत सारी imagination सलती रहती है, और वो आप से कह रहा है कि 1000 words का content लिख दो, तो आप पता करो कि बंदा कौन है, requirement क्या है, आपको लगता है कि बंदा हमारे जैसा है, तो पैसे बहुत कम मांगो, और आपको लगता है कि बंदा business owner है, कुछ different type का बंदा है, तो उससे पैसे फूम मांगो, उसका एक reason है, कि अगर आप मेरे से 1000 words के content के 1000-2000 रुपे, 1000 के 1000 मांगो कि चल जाएगा, 500 मांगो तो और यार, मैंने बहुत लोगों की मदद free में किया, मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि आपको free में करवाना चाहता हूँ, मैंने बहुत लोगों की free मदद करता हूँ, to date, आज भी, बस लोग सवाल पूछ लें, और help मांग लें, मैं कर देता हूँ, अगर मेरे जैसे बंदे का content आप 5000-10,000 में लिखोगे, तो जितनी देर में मैं आप से discussion करूँगा, believe me, मैं उतनी देर में 2000 words का content लिख दोगा, this is the reason की मैं best SEO expert हूँ, इंडिया में, तो चीजों को practical level पर समझो, my dear friends, पैसा मत मांगो, discuss करो requirement को, हो सकता है कि आप जो मंग रहे उसे ज़्यादा मिल जाए, वहाँ से आपको recurring काम मिल जाए, ongoing basis पर काम मिलने लगे, for example, मेरी तरफ से मेरे बहुत सारी clients है, requirements आती रहती है, मैं video बनाता हूँ, और मेरा अगर आप एक genuine affordable reasonable price पर बनाओगे, और फिर मेरी तरफ से आपको बहुत सारा काम आने लगेगा, तो आपको एक regular income हो जाएगी, time तो उतने ही लगता है, software में डालो, इदर से डालो, इदर से निकालो, राउल गंदी वाला dialogue है, तो अगर आपको आता है, तो आपके लिए time taking नहीं है, वीडियो बनाना, content लिखना, आपको नहीं आता है, तो फिर तो आप struggle करोगे, फिर आप उसको सीखो, और learn करो, अपनी skills को sharpen करो, जो मेरा message है, वो यही है, कि आप अपने clients की साथ discuss करो, उसको समझो, और फिर यह समझो कि जो आप पैसे बताने वाले हो, तो उस पर आपको धन्दा मिलने वाला है, या नहीं मिलने वाला है, उसी हिसाब से पैसे बताओ, मैं कल मुने, कल मैंने 4,70,000 की डील क्लोज किया, 4,70,000 की, तो वो डील जो है, वो client को करोड़ों रुपे देने वाली है, client को उससे करोड़ों रुपे का फायदा होने वाला है, मैंने उससे 4,70,000 लिया है, तो मेरे लिए भी ठीक है, और उस बंदे के लिए तो ठीक ही ठीक है, आप समझो तो सही कि जो काम करने वाले हो, उससे सामने वाले को क्या फायदा होने वाला है, और आपको क्या फायदा होने वाला है किस पैसे पर डील क्लोज हो सकती है किस पर नहीं हो सकती है फिर थोड़ी सी कम पैसे नहीं ले सकता तो मैं घरा के पीछे पड़ जाता हूं अले सार ऐसे कैसे आप देखो यह रीजनेबल प्राइस है इसको आप करवा के देखो मैं आपको डिसपोइंट नहीं करूंगा इस तरीके से बट वुत तब आता है जो आप रियल में ही एकदम जैन्वन और री ट्व हैं तर बले लिजए रुटम देखी इंग आपन